अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पर जो निवासी हैं, स्थानीय निवासी, वो साल 2021 से सुकून और चैन की नींद सो रहे थे और उन्हें इस बात का इल्म था कि अब भारत पाक जो समझौता हुआ है, अब एक भी गोली जो है पाक रेंजर की तरफ से हिंदुस्तान की तरफ नहीं आएगी। लेकिन बार बार नापाक हरकतों को अंजाम दिया जाता है और बार बार अभी बेशक बत्तीस महीने ही हुए हैं इस समझौते को, लेकिन फिर सीज फायर का उल्लंघन हुआ है, लोग इंजर्ड हुए हैं, लोगों में डर और खौफ का माहौल है। इस समय हम arnia में हैं, जहां पर देर रात से लगभग पांच से छह घंटे लगातार फायरिंग हुई है। लोगों के दिलों में डर और खौफ का ऐसा माहौल बना हुआ है कि पहले की तरह वो अपने घरों को छोड़ने के लिए मजबूर हो चुके हैं। मैं आपको तस्वीरों में कहूंगी, जिस इलाके में हम यहाँ पर मौजूद है, ये जो घर आप देख रहे हैं, यहाँ पर रात को जो वो शेल्स पड़े हैं, फायरिंग हुई है, लोगों में एक डर का माहौल बन चुका है, क्योंकि बेहद सुकून और चैन की नींद जो है वो लोग यहाँ पर आ, कर रहे थे, क्योंकि उनके मालूम था कि भारत पाकिस्तान के बीच में अब एक इतना ऐसा समझौता हुआ है कि इसके बाद कभी भी पाक rangers की तरफ से फायरिंग नहीं होगी। हालांकि ये बेहद दर्दनाक दुखद बात है कि फिर से फायरिंग होती है। यहाँ पर कुछ लोगों के माल मवेशी इंजर्ड हुए हैं, सिविल इंजर्ड हुए हैं, bsf का जवान इंजर्ड हुआ है और जिनका उपचार इस समय राजकीय मेडिकल कॉलेज बख्शीनगर जम्मू में हो रहा है। कुछ लोग इस समय हमारे साथ मौजूद है और ये जो छर्रे यहाँ पर पड़े हैं, मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पे आप देखिए किस तरीके से ये ये तस्वीरें बयां कर रही है कुछ पुरानी यादें, ये तस्वीरें बयां कर रही हैं साल 2021 के पहले की यादें, क्योंकि हर दिन लोगों को यहाँ पर आदत हो चुकी थी कि ऐसा होना है, कभी भी पाकिस्तान की तरफ से कभी भी गोली आ सकती है और किसी का भी नुकसान हो सकता है। कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। कितना डर का माहौल फिर से बना है, क्योंकि बत्तीस महीनों के बाद फिर से पाक की तरफ से नापाक हरकत हुई है।
मैम, डर का माहौल तो है ही है ये, ठीक है, और डर का माहौल यहाँ पे नहीं है, ये पूरे एरिया में फैला हुआ है इस वक्त।
बिल्कुल
तो सारे लोग टेंस्ड हैं। तो रात को कुछ लोग भागे भी हैं, वो उन्होंने छोटा सा कैंप बनाया हुआ है। ये हमारा पुल है इधर, एक पुल उसके पार कैंप भी बनाया हुआ है।
जी जी
अभी बहुत डर का माहौल है यहाँ पे।
लेकिन अच्छा भला माहौल ठीक हो गया था, आपने अंदाजा भी नहीं लगाया होगा कि फिर से फायरिंग हो सकती है वहां से।
मैम, ऐसा तो सोचा भी नहीं था, हमने सोचा अब तो सीज फायर हो गया, अब तो ऐसा कुछ नहीं है।
बिल्कुल
पिछले काफ़ी टाइम से हुआ भी नहीं, कोई शेलिंग, स्मॉल वेपन फायरिंग भी नहीं हुई है।
कुछ भी नहीं हुआ, बिल्कुल।
तो एकदम से स्टार्ट हुई थी तीन चार दिन पहले, कोई इंजर्ड हुए थे bsf के दो जवान, उनमें एक किसी की एक की डेथ भी हो गई है बेचारे की।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर उसके तीन दिन बाद फिर ऐसा हुआ है और अभी तो बड़ा हुआ है, ये बड़ी शेलिंग हुई, मोटार की, मोटार की हुई है।
बड़ी शेलिंग हुई है, छोटी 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 फायरिंग हो रही थी, लेकिन अंदाजा नहीं था कि फिर से लोगों के घरों तक वो निशाना बनेगा।
बिल्कुल बिल्कुल मैम, सोचा ही नहीं था कि अब तो माहौल बिल्कुल शांत था, सोच रहे थे ठीक हो गया माहौल, अभी फिर से मकान का काम सब कुछ ठीक चल रहा था, ब्याह शादी सब ठीक हो रहा था, लेकिन अब दोबारा से अचानक ऐसे हुआ कि पता नहीं चला क्या हो गया।
बिल्कुल। बिल्कुल जीरो लाइन पे आपको बता दें कि जीरो लाइन पे लोग घर नहीं बनाते थे, लोग घर लोग घर नहीं बनाते थे जीरो लाइन पे।
बच्चे भी बच्चे भी डरे हुए हैं सब।
उनको लगता था कि बिल्कुल ग्राउंड जीरो पे अगर घर बनाएंगे तो कहीं से भी शेलिंग होगी। लेकिन इस समझौते के बाद जब फायरिंग नहीं हुई है बत्तीस महीने लगातार, जब सुकून और चैन से लोग जी रहे थे, तो लोगों ने सोचा कि अब यहाँ घर बना लीजिए। मुझे लगता है मैं पहले तस्वीरों में बताऊं, ये भी एक नया घर ही बन रहा था, अभी आधा ही कंप्लीट है। यहाँ पे भी ये घर भी जो है पाक रेंजर्स की फायरिंग में शिकार हुआ है। और मैं आ, मैं तस्वीरों में ये भी दिखाना चाहूंगी, जो लोग हमारे साथ इस समय मौजूद है और बच्चे भी छोटे छोटे हैं, वो डरे सहमे से। तो रात को कहाँ थे जब फायरिंग हुई थी? तो
हम अपनी ताई जी उनके घर पे थे।
तो बहुत आवाज आई फायरिंग की, तो फिर वापिस अपने घर रहे या उन्हीं के घर चले गए?
यस। उन उन्हीं के घर ही चले गए थे।
तो इस बच्ची के घर पे भी जो है वो यहाँ पर फायरिंग की जो आवाजें भी आई हैं और छर्रे भी यहाँ पर गिरे। आप बताइए कितना मुश्किल हो जाता है जब ऐसी सिचुएशन बनती है, घर छोड़कर जाना पड़ता है।
मैम मैम बड़ा ज़्यादा मुश, मुश्किल हो जाता है। अब खुद तो बंदा कोई तो कोई कर लेता है, लेकिन जो हमने पशु रखे हुए हैं इनको कहाँ छोड़े रात को।
बिल्कुल
अचानक जब जहाँ तो पता होना बंदे को कि आज फायर होना है, तो बंदा इनको आगे पीछे कर लेता है कहीं, लेकिन जकदम जब फायर होता है तो अचानक फायर तो क्या करे, बड़ा मुश्किल हो गया।
बिल्कुल, अचानक फायरिंग होती,
पहले तो आगे आगे ही नहीं शादी हो रही थी इधर गांव में।
बिल्कुल
पहले लोग बोलते बदनाम हुआ था बॉर्डर एरिया arnia, तो पहले से कहीं भी फायर होता है arnia sector में arnia नाम पहले आता है।
बिल्कुल,
शादियां होना बंद हो गई थी, लड़के कितने कितने कुमारे, कारोबार बंद हो गया, कितना बिजनेस पहले ठप पड़ा है,
कारोबार कम हो गए थे।
बिल्कुल।
अभी वो फिर से पाँच छः साल पीछे चले गए हम।
अब तो त्योहार आ रहा है, दिवाली आ रही है, अब एक तरफ दिवाली की तैयारियां हो रही होंगी, तो क्या कहेंगे?
तो मैडम जी दिवाली को छोड़ो, हमारा कटाई का कटाई का टाइम अभी
दिवाली
बिल्कुल
हमने अभी फसल काट रही है, हम लोग क्या खाएंगे?
बिल्कुल,
तो जो लेबर है लेबर भागी सारी,
हाँ, क्योंकि लेबर भी हमने सुना कि रात को भाग गई।
वो भी भागे, सारे बंदे भागे रात को। इधर कौन कटाई करेगा, कौन फसल कटाई करेगा इधर? हम क्या लोग खाएंगे, गरीब बंदे हम। आगे दिहाड़ी मेहनत करते हैं तो खाते हैं कुछ, इधर कुछ भी नहीं है।
आ, आपसे मैं जान रही थी कि त्योहार भी आ रहे हैं, माहौल, बच्चे छोटे डर जाते हैं, घर परिवार का माहौल खराब हो जाता है।
हाँ तो ये ये तो पहले की भी बात है, ये पहले भी चले हैं वो उस टाइम भी जो वर्ल्ड हो जाता है, अभी तो पता ही नहीं है किसी को भी जो चल रहा है, शेलिंग होनी है चाहे नहीं होनी है।
बिल्कुल, क्योंकि क्योंकि अब बिना किसी डर खौफ के बैठे थे कि अब समझौता हो चुका है, भारत पाक का फायरिंग नहीं होगी।
हाँ हाँ बस हाँ यही हमने देखा भाई अभी समझौता हो गया इंडिया और pakistan का, भाई अभी फायरिंग नहीं होगी।
जी,
रात को बरातें भी आई हुई थी इधर, वो भी बेचारे नहीं खाया कुछ भी, ऐसे वापस चले गए। तो ऐसे माहौल में कौन रहेगा?
ऐसे माहौल में कौन रहेगा? जाहिर सी बात है कि शादियों का माहौल चल रहा है और यहाँ पे इस गांव में बारातें आई थी, शादियां चल रही हैं और ऐसी सिचुएशन में आपने देखा कि किस तरीके से ये जो गांव है, यहाँ के लोग जो है वो डर सहमे हुए हैं। मैं तस्वीरों से आशु को कहूंगी, आशु ये सारे गांव की तस्वीरें दिखाने की कोशिश करें कि कैसा ये इलाका है, क्योंकि दूर दराज ये जमींदारा जमींदारों का इलाका है, जमींदार लोग, किसान लोग यहाँ पर रहते हैं और दूर दूर घर है, हालांकि घरों में बहुत डिस्टेंस है। और ये ये जो यहाँ इस तरफ से जो है वो फायरिंग आती है, इस तरफ से छर्रे आते हैं, इस तरफ से ही ये पाक रेंजर्स की नापाक हरकतों को अंजाम दिया जाता है। और ऐसी सिचुएशन में खुलेआम जब ये लोग रहते हैं, ये लोग यहाँ पर रहते हैं तो डर खौफ के माहौल में रहते हैं। हालांकि आपने देखा कि जिस जगह पर हम लोग हैं वो एक घर जो है वो वो नया घर बना हुआ है और हालांकि लोग यहाँ पर घर भी नहीं बनाते थे। ये कुछ सालों से ही हुआ है कि भारत पाक में दोनों जो देश हैं उनमें एक समझौता हुआ था कि सीज फायर जो है वो बिल्कुल बंद हो गया, लेकिन उसके बावजूद उसका उल्लंघन किया गया, उसके बावजूद ये नापाक हरकतें की गई। तो अब जो है लोग फिर से, लोगों में डर का माहौल बना हुआ है। लोगों ने कहा कि arnia sector पहले से ही बदनाम था, यहाँ की लड़की कहीं नहीं जाती थी, यहाँ पर कोई लड़की नहीं देता था, यहाँ कोई शादी नहीं करता था, यहाँ का कारोबार भी ठप हो गया था। अब ये सिचुएशन कहाँ तक टेंस बनी रहेगी आने वाला समय बताएगा।